आज हम टेंथ क्लास का बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर पढ़ने वाले हैं that is chapter number two acid bases and salt. ये चैप्टर जो है वो लिटिल बिट हमारी डेली लाइफ से जुड़ा हुआ है तो आपको बहुत ही इंटरेस्ट आने वाला है, बहुत ही मज़ा आने वाला है इस चैप्टर को पढ़ने के लिए। तो शुरू करते हैं हमारा chapter acid bases and salt कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स के साथ, ठीक है? तो सबसे पहले हम जानते हैं कि acids क्या होते हैं। देखो, जब हम बात करते हैं acids की तो हमारे दिमाग में आता है कि acids तो हमारे लिए बहुत ही हार्मफुल होते हैं। हमारी स्किन पे अगर एसिड गिर जाए तो हमारी स्किन तो जल जाएगी, ख़राब हो जाएगी। हाँ बिल्कुल सही, कुछ acids ऐसे होते हैं पर सारे acids नहीं होते। कुछ acids जो हैं उन्हें हम खाते भी हैं, एडिबल acids भी होते हैं जो कि सोर इन टेस्ट होते हैं। कैसे होते हैं? सोर इन टेस्ट मतलब खट्टे होते हैं टेस्ट में। कहाँ मिलते हैं ऐसे ऐसे एसिड? जितनी भी हमारी खट्टी चीज़ें होती हैं उनके अंदर ये एसिड मिलते हैं। जैसे कुछ एग्जाम्पल मैंने आपके सामने लिए हैं, कर्ड। कर्ड जो है वो खट्टी होती है, टेस्ट में सोर होती है और इसके अंदर लैक्टिक एसिड प्रेजेंट होता है। ऐसे ही विनेगर भी सोर इन टेस्ट होता है और उसके अंदर एसिटिक एसिड होता है। ऑरेंज जो है उसके अंदर सिट्रिक एसिड प्रेजेंट होता है और वो भी सोर इन टेस्ट होता है। तो जितनी भी खट्टी चीज़ें होती हैं उनके अंदर एसिड ही प्रेजेंट होते हैं और सारे एसिड हमारे लिए हार्मफुल नहीं होते हैं। कुछ एडिबल एसिड भी होते हैं जो हमारे लिए हेल्पफुल होते हैं और जिन्हें हम खाते भी हैं, जिनमें से कुछ एग्जाम्पल्स मैंने यहाँ पर आपके सामने लिए हुए हैं। दूसरा, ये तो बात हो गई टेस्ट की, और डेली लाइफ में हमें कहाँ एसिड देखने को मिलते हैं, किन चीज़ों के अंदर एसिड देखने को मिलते हैं वो। पर अब हम बात करते हैं कि केमिकली acids का नेचर क्या होता है। एक्वा सॉल्यूशन की बात करें तो पहले हम जान लेते हैं एक्वा सॉल्यूशन क्या होता है। एक्वा सॉल्यूशन होता है जब आप किसी एसिड या बेस को वाटर के अंदर मिक्स कर देते हैं तो वो उसका एक्वा सॉल्यूशन कहलाता है। तो मतलब जब एसिड वाटर के अंदर मिक्स होकर अपना एक्वा सॉल्यूशन बनाते हैं तो अंदर जाने के बाद एसिड डिसोसिएट हो जाते हैं अपने आयंस में और H plus ion को रिलीज़ कर देते हैं। That means acid अपने एक्वा सॉल्यूशन में H plus ion release करते हैं। जैसे कि एग्जांपल देखते हैं H C L hydrochloric acid. ये जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है एच सी एल, जब इसको वाटर के अंदर डाला जाता है तो ये अपने आयंस में डिसोसिएट हो जाता है और बनाता है H plus और सी एल माइनस, ये दो चीज़ें बनाता है, ठीक है। ऐसे ही एक और एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे यहाँ पर H B R hydrobromic acid, इसको भी जब हम इसके एक्वा सॉल्यूशन में देखेंगे तो ये आयंस में डिसोसिएट हो जाता है और H plus ion के साथ बी आर माइनस आयन बनाता है। और ये कब होता है? जब ये अपने एक्वा सॉल्यूशन के अंदर होते हैं, तब ये अपने आयंस को डिसोसिएट कर देते हैं और H plus ion release करते हैं। तो acids की यही पहचान होती है, जब एसिड एक्वा सॉल्यूशन में होते हैं तो आयंस में डिसोसिएट होकर H plus ion release करते हैं। आगे बढ़ते हैं bases की तरफ। bases क्या होते हैं? bases का जो टेस्ट होता है वो होता है बिटर। कैसा होता है? बिटर। बिटर मीन्स कड़वा। तो bases हमारे बिटर इन टेस्ट होते हैं। डेली लाइफ में हमें कहाँ मिलते हैं ये? सोप के अंदर और बेकिंग सोडा के अंदर। सोप जो नॉर्मली हमारे घर में यूज़ होता है उसके अंदर बेस होता है, और बेकिंग सोडा, बेकिंग सोडा तो आपको पता ही होगा, बहुत ही बढ़िया बढ़िया चीज़ें, जितनी भी टेस्टी यम्मी चीज़ें होती हैं जिनका नाम सुन के आपके मुंह में पानी आ जाए, ऐसी सभी चीज़ों में बेकिंग सोडा यूज़ होता है। आपके केक में यूज़ होता है, आपके छोले भटूरे का जो डो होता है उसके अंदर भी बेकिंग सोडा यूज़ होता है, और जितने भी चीज़ों को फ्लफ़ी बनाने के लिए यूज़ किया जाता है बेकिंग सोडा को, तो बेकिंग सोडा इन सारी चीज़ों में यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो bases जो होते हैं वो बिटर इन टेस्ट होते हैं और हमने एग्जाम्पल भी देख लिए। अब केमिकल नेचर इनका देख लेते हैं। जब bases एक्वा सॉल्यूशन में होते हैं, मतलब वाटर के साथ होते हैं, तो ये रिलीज़ करते हैं ओ एच माइनस आयन। क्या रिलीज़ करते हैं? O H minus ion release करते हैं। जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के ओ एच, जब ये वाटर के अंदर जाता है तो ये भी अपने आयंस के अंदर डिसोसिएट हो जाता है और के प्लस के साथ ओ एच माइनस रिलीज़ होता है। ठीक है, और K plus O H minus release हुआ, जिसमें ओ एच माइनस हमें क्या बताएगा कि भाई ये एक बेस है। ठीक है, तो जब भी bases अपने एक्वा सॉल्यूशन में जाते हैं तो वो ओ एच माइनस को रिलीज़ करते हैं, और जब एसिड अपने एक्वा सॉल्यूशन में जाते हैं तो एच प्लस आयन को रिलीज़ करते हैं। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं। अब देखो होता क्या है, जो H plus ion होते हैं ना वो क्वाइट अनस्टेबल होते हैं, और जो ओ एच माइनस आयन होते हैं वो स्टेबल होते हैं। तो जो H plus ion है वो अनस्टेबल होते हैं, इसी वजह से ये वाटर के साथ कंबाइन कर जाते हैं और एच थ्री ओ पॉजिटिव बना लेते हैं। ठीक है, H plus ion unstable होते हैं, इसी वजह से वो एच टू ओ के साथ कंबाइन होकर एच थ्री ओ पॉजिटिव बना लेते हैं, और इस एच थ्री ओ पॉजिटिव को हम हाइड्रोनियम आयन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हाइड्रोनियम आयन। ठीक है, तो H plus ion water के साथ मिक्स होता है और क्या बनाता है? H three O positive ion बनाता है, जिसको हम हाइड्रोनियम आयन भी बोलते हैं।
ठीक है, इतना आपको क्लियर हो गया होगा। अब मैं दिखाती हूँ कि acids जो हैं वो आपके किस तरीके से डिसोसिएट होते हैं वाटर में जाने के बाद और क्या प्रोडक्ट बनाते हैं। यहाँ पे मैंने एग्जांपल दिया है कि एच सी एल जो है वो वाटर के साथ मिक्स किया गया, मतलब एच सी एल का एक्वस सोल्यूशन बना। तो एक्वस सोल्यूशन बनने के बाद ये क्या करेगा, आयंस में डिसोसिएट हो जाएगा, सी एल माइनस में और एक एच प्लस में। और एच प्लस अनस्टेबल होता है तो वो क्या करता है, वाटर के साथ कंबाइन हो जाता है और H three O positive hydronium ion form कर लेता है। ठीक है, ऐसे ही जो बेस है, बेस क्या करता है, अपने एक्वस सॉल्यूशन में मतलब वाटर के साथ जब मिक्स होता है तो वो भी आयंस में डिसोसिएट हो जाता है और क्या बनाता है, एन ए प्लस और ओ एच माइनस बनाता है। ठीक है, तो ये हो गया इनका डिसोसिएशन। अब ये जो डिसोसिएशन है इसी के बेसिस पे acids और bases को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। वो दो कैटेगरीज क्या क्या हैं, स्ट्रॉन्ग एसिड, स्ट्रॉन्ग बेस। ऐसे ही बेस में भी है, अ, strong acid strong base, weak acid weak base. ठीक है, दोनों में इस तरीके से कैटेगराइज किया गया है, strong acid strong base, weak acid weak base. अब ये स्ट्रॉन्ग और वीक होता क्या है, देखो जो अपना काम ज़्यादा अच्छे से करेगा वो स्ट्रॉन्ग, जो अपना काम अच्छे से नहीं करेगा वो वीक, है ना। अब स्ट्रॉन्ग एसिड क्या काम करेंगे, acids का काम क्या होता है, acids का काम होता है एच प्लस आयन को रिलीज करना। जो ज़्यादा से ज़्यादा एच प्लस आयन को रिलीज करते वो स्ट्रॉन्ग एसिड, और जो ज़्यादा एच प्लस आयन रिलीज ना कर पाए वो वीक एसिड। ऐसे ही बेस में जो ज़्यादा O H minus ion release कर पाए वो स्ट्रॉन्ग बेस, और जो ज़्यादा O H minus ion release ना कर पाए वो वीक बेस। ठीक है, जैसे यहाँ पे मैं एग्जांपल लेती हूँ, जो हमारा ये एच सी एल है ये स्ट्रॉन्ग एसिड होता है। स्ट्रॉन्ग एसिड होने की वजह से अगर मैं इसमें 50 मॉलिक्यूल एच सी एल के मिलाती हूँ वाटर के अंदर, तो ये 50 के 50 मॉलिक्यूल जो है वो एच प्लस आयन और सी एल माइनस में ब्रेक डाउन हो जाएंगे और हमें 50 एच प्लस और 50 सी एल माइनस मिल जाएंगे। पर वहीं अगर मैं बात करूँ C H three C O O H, इसको क्या बोलते हैं, एसिटिक एसिड। तो अगर मैं एसिटिक एसिड की बात करूं और इसके 50 मॉलिक्यूल्स में वाटर के अंदर मिक्स करूं तो ये वीक वीक एसिड है। वीक एसिड है तो ये क्या करेगा, गिन कुछ 5-6 मॉलिक्यूल्स ही इसके ब्रेक डाउन होकर एच प्लस आयन दे पाएंगे, बाकी जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं वो C H three C O O H पूरा का पूरा मॉलिक्यूल की फॉर्म में ही रह जाएंगे। बात समझ में आई?
ऐसे ही बेस में होता है। बेस में जैसे NaOH है, ये एक स्ट्रॉन्ग बेस है, तो अगर मैं स्ट्रॉन्ग बेस के 50 मॉलिक्यूल वाटर के अंदर मिक्स करती हूँ तो ये 50 के 50 मॉलिक्यूल ब्रेक डाउन हो जाएंगे Na plus और OH माइनस में, और 50 Na plus और 50 OH माइनस हमें मिल जाएंगे। पर वहीं अगर मैं अमोनियम हाइड्रोक्साइड की बात करूं तो अगर मैं अमोनियम हाइड्रोक्साइड के 50 मॉलिक्यूल डालूंगी तो मुझे 5 या 6 मॉलिक्यूल ब्रेक डाउन होकर OH माइनस प्रोवाइड करेंगे, बाकी कोई भी ब्रेकडाउन नहीं होगा, बाकी molecules as it is water के अंदर रह जाएंगे। तो ये डिफरेंस होता है स्ट्रॉन्ग और वीक में। स्ट्रॉन्ग एसिड या स्ट्रॉन्ग बेस की अगर बात करें तो उसके कंप्लीट डिसोसिएशन होता है और वीक एसिड या वीक बेस में कंप्लीट डिसोसिएशन नहीं हो पाता, कुछ ही मॉलिक्यूल्स डिसोसिएट होकर H plus ion या OH माइनस आयन दे पाते हैं। ठीक है, तो ये हो गए एसिड और बेस के बारे में। अब एक एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ। देखो, वाटर के मैंने 50 मॉलिक्यूल लिए, यहाँ पे एक कंटेनर लिया मैंने, उस कंटेनर के अंदर मैंने 50 वाटर मॉलिक्यूल डाले। अब इसके अंदर मैंने एक लिक्विड डाला, ठीक है, एक लिक्विड डाला, मान लो मैंने HCl डाल दिया। HCl एक एसिड है और स्ट्रॉन्ग एसिड है, इसके मैंने 50 मॉलिक्यूल इसके अंदर कंटेनर के अंदर डाल दिए। अब जब ये HCl water के अंदर मिक्स होगा तो आयंस डिसोसिएट होंगे। अब आयंस डिसोसिएट होंगे तो इसमें वाटर के आयंस क्या बनेंगे, 50 वाटर के मॉलिक्यूल्स से तो 50 आपके H plus ion, 50 OH minus, ये किससे आए, ये वाटर से आए। अब मैंने इसमें HCl के भी 50 माने डाले हैं, तो अब ये जो 50 HCl है वो 50 H plus भी बनाएंगे और 50 Cl minus भी बनाएंगे। ठीक है, अब टोटल H plus ion कितने हो गए, 50 तो वाटर के, 50 एसिड के, तो टोटल H plus ion हो गए हमारे पास तो 100, 100 हुए कि नहीं हुए, 100 हो गए ना। और OH माइनस कितने हैं, अभी भी 50 हैं। तो एसिड मिलाने से हमारे वाटर के अंदर H plus ions का अमाउंट इंक्रीज हो जाता है। क्या बोला मैंने, एसिड मिलाने से OH माइनस के कंपैरिजन में H plus ions का अमाउंट इंक्रीज हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एसिड के भी H plus ion इसके अंदर आ जाएंगे, है ना। पहले जो H plus ion थे वो सिर्फ वाटर के थे, अब जो H plus ion है वो वाटर के साथ साथ एसिड के भी हैं, तो अमाउंट डबल हो गया, है ना। ऐसे ही अगर मैं इसमें कोई बेस मिलाती हूँ तो बेस मिलाने से क्या होगा, इसमें OH माइनस का अमाउंट बढ़ जाएगा ना, तो इसमें OH माइनस का अमाउंट बढ़ने से हमें क्या पता चल जाएगा कि बेस है, वरना हमें कैसे पता चलेगा कि एसिड है या बेस है।
क्योंकि H plus ion उसमें ऑलरेडी है, OH माइनस आयन भी उसमें ऑलरेडी है। पर अभी कुछ भी नहीं मिलाने से पहले इसमें 50 H plus ion है और 50 ही OH माइनस आयन है। पर अगर मैं इसमें एसिड मिला दूं, अगर मैं इसमें एसिड मिला दूं तो मेरे H plus ion का अमाउंट बढ़ जाएगा, जिससे मुझे पता चल जाएगा कि हाँ भाई मैंने जो मिलाया था वो एसिड मिलाया था। और अगर मैं कोई बेस मिला दूं तो बेस मिलाने से क्या होगा, OH माइनस का अमाउंट बढ़ जाएगा, और OH माइनस का अमाउंट बढ़ने से ये पता चल जाएगा कि हाँ भाई हमने बेस मिलाया होगा इसीलिए OH माइनस का अमाउंट ज़्यादा हो गया है ना। तो इस तरीके से हमें इसको वाटर के अंदर पता चल जाएगा कि एसिड है या बेस है, जिस आयन का अमाउंट ज़्यादा वही चीज़ हमने मिलाई होगी, ठीक है। तो अगर आपको इतना सब समझ में आ गया, आज की क्लास हमने बिल्कुल बेसिक ही रखी थी कि acids क्या होते हैं उसके बारे में बारे में बेसिक जान लेते हैं, bases क्या होते हैं उनके बारे में बेसिक जान लेते हैं, मैंने उनका डिसोसिएशन आपको समझा दिया। ये सारी चीज़ें समझने के बाद ही हम इनके रिएक्शंस को करेंगे, ठीक है ना। अगली क्लास में हम इसको आगे बढ़ाएंगे चैप्टर को, और बहुत ही अच्छी अच्छी रिएक्शंस पढ़ने वाले हैं और आपको क्लास में ही सारे रिएक्शंस याद हो जाने वाली हैं। जाने से पहले मैं आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन लेकर आई हूँ, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्लास को अगर आपने ध्यान से देखा होगा तो आप इस क्वेश्चन का बहुत ही ईजिली आंसर कर पाएंगे। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, Why do HCl and HNO3 etcetera shows acidic characters in aqueous solutions while solutions of compounds like alcohol and glucose do not show acidic character? इसका मतलब क्या है कि जो HCl और HNO3 की तरह कंपाउंड्स होते हैं, जैसे HCl और HNO3 के तरह के जो कंपाउंड्स होते हैं वो एसिडिक कैरेक्टर शो करते हैं अपने एक्वस सॉल्यूशन के अंदर, मतलब पानी के अंदर जब डालते हैं इनको तो ये अपना एसिडिक कैरेक्टर शो करते हैं। पर कुछ ऐसे भी कंपाउंड्स होते हैं जैसे अल्कोहल एंड ग्लूकोज जो कि एसिडिक कैरेक्टर अपने एक्वस सॉल्यूशन में शो नहीं करते हैं। तो आपको ये बताना है कि ऐसा क्यों होता है कि ये तो एसिडिक सॉल्यूशन शो करते हैं पर अल्कोहल और ग्लूकोज एसिडिक कैरेक्टर शो नहीं करते हैं। इस चीज़ का आपको आंसर देना है। अब आंसर आप कहीं से चीटिंग करके मत दीजिएगा, आप खुद से आंसर दीजिएगा ताकि आपको ये पता चल सके कि लेक्चर आपको कितने अच्छे अच्छे से समझ में आया है। आप कमेंट सेक्शन में अपना आंसर ज़रूर मेंशन कीजिएगा, मैं चेक ज़रूर करूँगी और रिप्लाई भी आपके कमेंट का ज़रूर करूँगी। और आप अपने कमेंट सेक्शन में ये भी बता सकते हैं कि आपको आज की क्लास कैसी लगी, इंटरेस्टिंग लगी कि नहीं लगी, ठीक है। और अगर आपको मेरी क्लास पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक।